नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं रौनक रणतंत्र में welcome. वीरू पाजी की एक वीडियो देखी थी जहां पर उन्होंने लिखा था कि सितंबर के महीने में श्रीलंका में चाय पकौड़े रखवाए जाते हैं। इन्होंने Asia cup रखवा दिया। बिल्कुल सौ टके बात सच है। मेरी तो आंखें थक गई नीले रंग के कवर से हरे रंग का मैदान ढके ढके देखकर। और जब टीम इंडिया बारिश की वजह से इस कंफ्यूजन में थी कि पता नहीं मैच होगा कि नहीं होगा, उस वक्त बीसीसीआई के प्रेसिडेंट रॉजर बिन्नी और राजीव शुक्ला Pakistan में डिनर कर रहे थे। मतलब बीसीसीआई के प्रेसिडेंट Pakistan में सेफ हैं, वो जा सकते हैं, लेकिन बीसीसीआई की टीम नहीं। खैर, अच्छी खबर ये कि मैच पूरा हुआ। अगर धुल भी जाता तो भी टीम इंडिया सुपर फोर में पहुंच जाती, लेकिन ऐसे मजा थोड़ी ना आता। मैच पूरा हुआ, हम जीते और अब कॉन्फिडेंस के साथ सुपर फोर में जाएंगे। और सुनने में आ रहा है कि एसीसी वालों ने इस साल पहले अच्छा डिसीजन लेते हुए कोलंबो से बाहर मैच शिफ्ट कर दिए और सुपर फोर का राउंड हम्बनटोटा में होगा। सही बात है भाई, कोलंबो और पालेकल में तो खाली लोटा ही मिल रहा था। <laughs> लेकिन अगर आप माई इलेवन सर्कल ऐप पर अपनी टीम बनाएंगे तो आपको लोटा नहीं मिलेगा, बल्कि एक ब्रांड न्यू महिंद्रा थार मिलेगी। कैसे, वीडियो में आगे बताऊंगा। शुरू से शुरू करते हैं। इंडिया ने टॉस जीता, पहली बार गेंदबाजी करने का सही फैसला लिया, लेकिन थोड़ी देर में एक बार फिर यह फैसला गलत साबित होता हुआ दिखा जब Nepal वाले ऐसे चढ़कर खेले जैसे इंडिया Nepal है और Nepal इंडिया। Nepal के ओपनर भुर्तेल ने हमारा भुर्ता बना दिया। जिन लोगों ने मैच देखा शायद वो यकीन भी न कर रहे हों कि भैया Nepal ने 10 ओवर में पैंसठ रन बना लिए थे, यानी पहले पावर प्ले में छह से ज्यादा का रन रेट। और ऐसा नहीं है कि सब Nepal के बल्लेबाजों की मेहनत है, हमारे फील्डरों ने भी खूब मदद करी। श्रेयस अय्यर, विराट कोहली, ईशान किशन, इन तीनों ने बीस गेंद के भीतर तीन कैच छोड़े। बताओ इंडिया से बढ़िया पड़ोसी कौन होगा? नई नवेली टीम का कॉन्फिडेंस न गिरे, उनके बल्लेबाज डिमोरलाइज न फील करें, इतनी महानता देखी आपने और कहीं? लेकिन शुक्र है कि हमारे रविंद्र जडेजा इतने महान नहीं आते, उन्होंने विकेट लेने चालू किए, वरना एक वक्त पर तो मुझे लग रहा था कि कहीं हमारे साथ खेला ना हो जाए। जडेजा ने तीन विकेट लिए, उनको देखा देखी मोहम्मद सिराज को भी जोश चढ़ा, उन्होंने भी तीन विकेट लिए। लेकिन इस बीच Nepal के विकेट कीपर आसिफ शेख की तारीफ होनी चाहिए। आसिफ को मैं पहली बार खेलते हुए देख रहा था। इससे पहले मैंने क्लिप देखी थी जहां पर उन्होंने बल्लेबाज के फिसल जाने के बावजूद उनका रन आउट करने से इनकार कर दिया था। आसिफ को इसके लिए spirit of the cricket award भी मिला। यानी लड़का तो नेक दिल है, लेकिन टैलेंटेड भी है, क्योंकि कल जब पूरी Nepal की टीम एक एक करके आउट हो रही थी तो सिर्फ एक आसिफ थे जिन्होंने एक छोर पर डटकर अट्ठावन की बहादुर पारी खेली। उनकी इस पारी की वजह से Nepal 200 रन क्रॉस करने में कामयाब हुआ और 230 रन बना गया। ये सब देखकर सच बताऊं तो एक बार को तो मुझे लगा कि अगर Nepal ने 230 बना लिए तो Pakistan वाले भी शायद दो सौ छाछठ बना ही जाते। समझ नहीं आ रहा बारिश ने Pakistan को बचाया या हमको।
यही तो सोचने वाली बात है।
खैर, क्योंकि अब इंडिया सुपर फोर में पहुंच गया है तो कौन बचा है और कौन नहीं, ये बात 10 तारीख को क्लियर हो जाएगी। लेकिन एक चीज आपको अभी क्लियर कर देता हूं कि कुछ लोगों को लग रहा है खाली इंडिया के मैचों में आपको थार मिलेगी महिंद्रा वाली। अरे नहीं बाबा, Asia cup के हर मैच में आपके पास मौका है महिंद्रा थार जीतने का। बस डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया है उस पर क्लिक करके माई इलेवन सर्कल ऐप को डाउनलोड करो और उस पर अपनी टीम बनाओ। जैसे आज श्रीलंका और अफगानिस्तान का मैच है, मजेदार होने वाला है। अफगानिस्तान के लिए तो डू और डाई है, इसलिए अब आपको इसको और मजेदार बनाना है माई इलेवन सर्कल ऐप पर टीम बनाकर कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट करना। मेगा कॉन्टेस्ट मेरा फेवरेट है, यहां पर टॉप करने पर आपको बताया ना मैंने थार मिलेगा। बाकी और भी कई सारे कॉन्टेस्ट हैं, 1500 का ज्वाइनिंग बोनस भी मिलेगा। तो जल्दी से आपको टीम बनाकर मैं हेल्प करूंगा वीडियो के एंड में। फिलहाल बात कर लेते हैं दूसरी इनिंग की, जिसमें हमें इनिंग से ज्यादा फिर से बारिश देखने को मिले। भाई कसम से अब तो बारिश मुझे बॉस से भी ज्यादा इरिटेटिंग लग रही है।
इंडियन इनिंग की तेरह गेंद हुई थी कि बारिश आई, इसके बाद फिर वही कवर हटाओ कवर चढ़ाओ। मुझे पता है कि इंडियन क्रिकेट टीम को अच्छी खासी मैच फीस मिलती है, लेकिन कल अगर सबसे ज्यादा मैच फीस किसी को मिलनी चाहिए तो श्रीलंका के ग्राउंड स्टाफ को। कल ही मैंने एक आर्टिकल पढ़ा था जहां मुझे पता लगा कि श्रीलंका का ग्राउंड स्टाफ बारिश के वक्त पर दुनिया का सबसे एफिशिएंट ग्राउंड स्टाफ है, और अगर कल का ये मैच हो पाया और इंडिया जीत पाई तो उसका श्रेय खिलाड़ियों के अलावा ग्राउंड स्टाफ को भी मिलना चाहिए, क्योंकि एक टाइम पर इतनी बारिश हो गई थी कि लग रहा था कि बिल्कुल भी मैच मुमकिन नहीं हो पाएगा। लेकिन फाइनली रात के दस बजकर पंद्रह मिनट पे ये मैच शुरू हुआ और टीम इंडिया को तेईस ओवर में जीतने के लिए 145 का टारगेट मिला और दोनों ही ओपनरों ने बाकी किसी को तकलीफ दिए बिना सारे के सारे रन खुद ही बना लिए। दस विकेट से मैच जीतकर कम से कम हमें पाकिस्तानियों को यह कहने का मौका तो मिल गया कि भले ही तुम्हारी टीम ने 104 रन पर Nepal का ऑल आउट किया था और हमने 230 बनवा दिए, लेकिन फिर हमने भी तो एक भी विकेट नहीं दिया, तुमने तो शुरू में ही चार दे दिए थे। लेकिन चलो Pakistan से अब 10 तारीख को ही बात करेंगे, क्योंकि इंडिया और Pakistan दोनों ही क्वालिफाई कर गए सुपर फोर के लिए। फिलहाल आज मैच है अफगानिस्तान और श्रीलंका का और उस।